श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। क्या आपके यहाँ बच्चे नहीं हैं? आपके विवाह को 25 से 30 साल हो चुके, लेकिन आपके घर में संतान की किलकारियाँ नहीं गूंज रही हैं, आपको संतान सुख प्राप्त नहीं हुआ है। तो देखिए, अभी सोलह श्राद्ध के दिन चलेंगे, जो कि साल में एक बार ही आते हैं। अगर shraddhpaksh में आपने इस उपाय को कर लिया तो आपके विवाह को चाहे कितने भी वर्ष क्यों ना हो गए हों, आपके घर में संतान की किलकारी जरूर गूंजेगी, आपके यहाँ संतान का योग जरूर बन जाएगा। देखिए, गुरुजी ने कहा है कि ये उपाय जो है ये सिर्फ pitrapaksh में किया जाने वाला उपाय है और इस उपाय को यदि आपने कर लिया तो आपके यहाँ बच्चे जरूर होंगे ही होंगे, ये हंड्रेड परसेंट की गारंटी है। देखिए, इस उपाय को आपको करना कैसे है, आप सभी जानते हैं कि सत्रह और 18 सितंबर से 2024 यानी कि इस साल की pitrapaksh शुरू होने वाले हैं, जो कि पूरा 16 दिन तक चलेंगे। तो इन दिनों में आपको इस उपाय को कब करना है वो आप लोग ध्यान से सुनिए। देखिए, आपके घर में जिस दिन भी आपके घर पितृदेव की तिथि होगी, जैसे कि आपके यहाँ आपके माता पिता की, आपके सास ससुर की या आपके घर के किसी भी सदस्य की जिस दिन भी pitrapaksh में तिथि होगी और जिस दिन ब्राह्मण देव आपके घर में भोजन करने के लिए आएंगे, उसी दिन आपको इस उपाय को करना है। और इस उपाय को यदि आपने कर लिया तो अगले pitrapaksh तक आपके घर में संतान जरूर हो जाएगी। ये उपाय आप लोग पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ कीजिएगा और ये उपाय सिर्फ pitrapaksh में किया जाने वाला उपाय है। तो चलिए जानते हैं कि करना क्या है। देखिए, जिस दिन आपके घर में पितरों की तिथि हो और आपके घर में ब्राह्मण भोजन करना है, तो आप सभी जानते हैं कि हमारे घरों में जो भोजन बनता है उसके बाद जो ब्राह्मण देव आते हैं उनके सामने हम भोजन ले जाकर रखते हैं। तो देखिए, घर का कोई भी सदस्य घर में बना हुआ भोजन उस ब्राह्मण देव के सामने ले जाकर रखे, कोई बात नहीं, लेकिन खाने में जो बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, जैसे कि पूड़ी, बड़ा, सब्जी, हलवा, खीर, मिठाइयाँ, बहुत प्रकार की चीज़ें रहती हैं। तो इसमें भले ही सभी चीज़ों को कोई भी घर का सदस्य ले जाकर उस ब्राह्मण देव के सामने परोस दे, लेकिन आपने अपने रसोई घर में जो खीर बनाई है, तो जिसके यहाँ संतान नहीं है, जिसे संतान की कामना है, जिसे लगता है कि उसके घर में संतान होना चाहिए, तो उसको ये उपाय ज़रूर करना है। तो करेंगे कैसे? देखिए, आप अपने हाथों से खीर बनाइए और बनाने के बाद आपको एक कटोरे में खीर अपने हाथ से ही डालनी है और डालने के बाद उस ब्राह्मण देव के सामने इस खीर का प्रसाद जो है आपको अपने हाथों से उनकी थाली में रख कर आना है। आप चाहें तो पूरा खाना भी ले जाकर ब्राह्मण देव के सामने रख सकती हैं और यदि आपके पति या आपके घर का कोई सदस्य पूरे भोजन की थाली ले जाकर ब्राह्मण देव के सामने रखते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन खीर का कटोरा जो है उसे आपको अपने हाथ से ले जाकर ही ब्राह्मण देव के सामने रखनी है और उन्हें प्रणाम करना है और अपने पितरों को अपने मन ही मन स्मरण करना है, उनसे प्रार्थना करनी है कि आपके घर में संतान हो जाए, आपके वंश की वृद्धि हो, कार्य में सिद्धि हो। और यदि आपने इस उपाय को कर लिया, ब्राह्मण देव को आपने अपने हाथ से बनाई हुई खीर अपने हाथ से ले जाकर परोस दी, तो ब्राह्मण देव के अंदर विराजमान आपके घर के जो पितृदेव हैं वे आपको संतान प्राप्ति का आशीर्वाद जरूर देंगे। गुरुजी ने कहा है कि संतान प्राप्ति का बहुत ही अचूक उपाय है और केवल pitrapaksh में ही किया जाने वाला उपाय है, बाकी किसी दिन आप इस उपाय को नहीं कर सकते। तो देखिए, shraddhpaksh है, ये पूरे सोलह दिन चलेंगे और पितरों की असीम कृपा पाने का दिन चलेगा। इसमें आपके घर में धन, सुख, समृद्धि, रुपए, पैसे, नौकरी, विवाह, संतान जैसी भी जो भी कमियां हों उसे दूर करने के लिए और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए आपको अपने पितरों का आशीर्वाद लेना ही चाहिए। तो देखिए, इस उपाय को यदि आप कर लेंगे तो आपके घर में संतान की किलकारियाँ गूंजने लग जाएंगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।